एक Credit Card से दूसरे Credit Card का बिल पेमेंट हो जाएगा। रुपए ने सारे Credit Card इसमें वर्किंग है और वो भी एक ट्रस्टेड एप्लीकेशन। जी हाँ, बिल्कुल ट्रस्टेड, ये कोई ऑफर नहीं, ये है बग। आपको तो पता है मैं हमेशा bug related first time on YouTube आपको देखने को मिलता है। सेकेंडली, कोई कॉपी कोई पेस्ट नहीं, ऑलवेज आपको फर्स्ट टाइम मिलेगा इसी चैनल पे। तो अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही कर लीजिए। सेकेंड, और एक ट्रिक मैंने यहाँ पे लगाया, जैसे ए वाला कार्ड आप देखिए, ए कार्ड मैंने क्या किया, एफडी पे लिया, एफडी पे मुझे सेवन परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, फाइव थाउजेंड करके एक कार्ड लेना पड़ता है। अभी ए कार्ड मार्केट में नया है, इसमें ज्यादा प्रॉफिट मिल रहा है। कैसे? इस Credit Card से मैं दूसरा Credit Card का बिल पेमेंट कर दूंगा। जो मैंने एफडी किया था वो तो मेरे पास वापस आ गया, बट सेवन परसेंट इसमें इंटरेस्ट मिल गया और इसमें वन परसेंट करके आप तो वन परसेंट अनलिमिटेड कैशबैक मिलेगा। उसके बाद Credit Card का बिल जनरेट होगा, उसमें भी पेमेंट कर दूंगा। तो मैं कहने का मतलब है जो Credit Card नया आता है उससे आप कीजिए, और आपका सिविल बैंक के लिए भी एक Credit Card बहुत ही बढ़िया Credit Card है। अगर अभी तक आपके पास एक Credit Card नहीं है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आज ही जाके एक Credit Card लीजिए। चलिए कैसे क्या करना है वो आपको मैं इस वीडियो में डिटेल बताऊंगा, तो वीडियो फास्ट टू लास्ट देखिए, क्योंकि एक Credit Card में आप कितने बार पेमेंट कर पाएंगे वो भी मैं मर्चेंट के नेम आपको बताऊंगा, उसमें कैशबैक कितना मिलेगा, सारे कुछ वीडियो में डिटेल्स बताऊंगा। हाय, मैं अरिंदम, मेरा वीडियो में आपका स्वागत है। चलिए डिटेल स्टार्ट करते हैं। एक एप्लीकेशन आपको चाहिए जो है एच डी एफ सी बैंक का पेजैप एप्लीकेशन। अगर आपके पास है तो बढ़िया, अगर नहीं है तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए। अगर आपके पास एच डी एफ सी बैंक का कोई भी Credit Card है तो आपका मतलब पेजैप जो है फुल केवाईसी में है, और अगर आपका एच डी एफ सी बैंक में Credit Card नहीं है तो आपका मिनी केवाईसी करना पड़ेगा। तो इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ जितना ज़्यादा Credit Card आपके पास होगा उतना ज़्यादा लूटने का मौका। एच डी एफ सी बैंक अभी भर भर के Credit Card दे रहा है क्योंकि फेस्टिवल सीजन चल रहा है, तो इसीलिए एच डी एफ सी बैंक का Credit Card नहीं है तो अप्लाई कीजिए। अगर एक है तो रुपे कार्ड लीजिए एच डी एफ सी का। सारे Credit Card जो अभी इंस्टेंट मिल रहा है आपको सारे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाके देखिए कौन सा Credit Card आपके पास नहीं है। सारे Credit Card एक एक करके रखिए, क्योंकि जितना ज़्यादा Credit Card उतना लूटने का मौका। तो एच डी एफ सी बैंक का क्रेडिट जो पेजैप वॉलेट है उसमें मैं यहाँ पे अमाउंट मैंने डाल दिया two thousand four hundred seventy five. उसके बाद प्रोसीड टू पे किया। उसके बाद कार्ड, मैं Credit Card, कोई भी Credit Card आप दे पाएंगे, कोई भी Credit Card. तो मैं इस बार अमेजोन पे Credit Card मैंने दिया क्योंकि इसमें वन परसेंट मिल जाएगा, आपको पता है। तो अगर अमेजोन पे Credit Card नहीं है, इसके लिए आपको आईसीआईसीआई प्लैटिनम Credit Card लेना है, उससे अमेजोन पे Credit Card आसानी से मिल जाएगा। Platinum credit card life time free है। तो मैं, मेरे पास तो ऑलरेडी कार्ड है, मैं details डाल दिया, उसके बाद कॉन्फर्म कर दिया। जैसे मैंने, मैंने देखिए आईसीआईसीआई बैंक का इस कार्ड से मैंने पेमेंट हो गया सक्सेसफुल। पेजैप वॉलेट में मेरा two thousand four hundred seventy five rupees मेरा आ गया।
आज ही आ गया। उसके बाद मैंने क्या किया, पेजैप का बिल सेक्शन पे गया, उसके बाद Credit Card का बिल इसको मैंने सिलेक्ट किया। जैसे ही सिलेक्ट किया आप देखेंगे बहुत सारी Credit Card यहाँ पे देखने को मिलेगा, बहुत सारी। इसमें मैं एसबीआई को चुना, क्यों चुना मैं आपको बताऊंगा, इन वीडियो के आगे मैं बताऊंगा। एसबीआई को जैसे मैंने चुना, इसमें मुझे फोर लास्ट डिजिट, मैं इस Credit Card का फोर लास्ट डिजिट मैंने यहाँ पे डाल दिया, मोबाइल नंबर डाला और इसके बाद मेरा बिल फेच हो गया। बिल फेच होना चाहिए इसमें, इस जो पेजैप में है। जैसे मेरा बिल फेच हो गया, उसमें देखिए two thousand four hundred four, two thousand four hundred seventy six rupees मेरा बिल अभी देना है। मैं बिल पेमेंट करने के लिए यहाँ पे एक बहुत बड़ा एक बग चल रहा है कि देखिए पेजैप वॉलेट जो मैंने Credit Card से ऐड किया था, कोई भी Credit Card मैंने यहाँ पे यूज किया था, आप भी कर पाएंगे। जो Credit Card मैंने यूज किया था वो यहाँ पे सिलेक्ट हो रहा है, मतलब पेजैप वॉलेट जो है उससे आप पेमेंट कर पाएंगे। तो जैसे मैं इसको स्वाइप किया, मेरा पेमेंट हो गया सक्सेसफुल। मेरा Credit Card का मतलब इस Credit Card से मैं इस Credit Card का बिल पेमेंट कर दिया। सेम प्रोसेस मैं मेरा दूसरा एक Credit Card है एसबीआई का, उसका भी बिल पेमेंट मेरा one thousand six hundred sixty five rupees मेरा पेमेंट है। इसको मैंने कौन सा कार्ड के, मैं गिल्ड कार्ड से पेमेंट कर दिया, क्योंकि इसमें भी मुझे वन परसेंट अप टू कैशबैक मिल जाएगा। आपको मैंने पहले स्टार्ट में बता दिया, one of the best card है, तो इससे मैं पेमेंट कर दिया। सेम प्रोसेस यहाँ पे देखिए स्वाइप टू पे, जैसे ही स्वाइप किया मेरा पेमेंट हो गया सक्सेसफुल। अभी एसबीआई में कितने देर में इंस्टेंट, देखिए एसबीआई में इंस्टेंट मेरा क्रेडिट हो गया आज ही। ये हो गया बहुत बढ़िया बात। अभी बात है दूसरा Credit Card, मतलब एसबीआई छोड़ के दूसरा मैं कर पाऊंगा नहीं, तो इसके लिए मैं पेजैप को ओपन कर लेती हूँ। चलिए पेजैप को मैं ओपन कर लिया, आपके सामने मैं दिखाऊंगा। तो पेजैप जैसे ही मैं ओपन किया, पेजैप मेरा ओपन हो गया। अभी मैं पैटर्न दे के ओपन कर लेती हूँ। चलिए पेजैप मेरा ओपन हो गया। इसमें मैंने ऑलरेडी पहले से टू थाउजेंड ऐड करके रखा Credit Card से। कौन सा, ए वाला Credit Card, मैं फिर से, क्योंकि फाइव थाउजेंड एफ डी पे मैंने कार्ड लिया था, इस Credit Card से मैंने ऐड कर लिया। उसके बाद bill fetch, recharge and bill fetch में गया तो आपके सामने देखिए जैसे मैंने यहाँ पे गया तो मेरा सारे Credit Card यहाँ पे शो है। तो मैं एक काम करती हूँ, एक Credit Card का मैं ले लेता हूँ, देखता हूँ कितना बिल फेच होता है इसमें। और देखिए एक मज, एक बात है, ये वाला Credit Card नहीं, सॉरी इसको इसमें नहीं, मैं एक काम करती हूँ, ये वाला Credit Card मैं देख लेता हूँ कितना है, ठीक है। अभी देखिए मैंने कुछ देर पहले one thousand six hundred sixty five rupees मैंने पेमेंट किया था, इस वाला Credit Card का मैंने पेमेंट किया था। मतलब एक Credit Card में आप जितना मर्जी यहाँ से पेमेंट कीजिए, जितना मर्जी, जितना बार आप चाहे तो इसमें पेमेंट कीजिए। मैंने कुछ देर पहले किया था, अभी देखिए आपके सामने स्वाइप टू पे, मैं फिर से स्वाइप कर दूंगा, मेरा देखिए वॉलेट से अभी पेमेंट, देखिए पेमेंट मेरा सक्सेसफुल हो जाएगा। आपके सामने देखिए इंस्टेंट, देखिए पेमेंट हो गया मेरा सक्सेसफुल। देखिए इंस्टेंट मेरा पेमेंट हो गया सक्सेसफुल, मेरा वॉलेट से देखिए आ गया और मेरा Credit Card में भी ऐड हो गया आपके सामने। मतलब एक Credit Card का बिल फेच हो गया, आपका बिल पेमेंट हो गया, तो आप फिर से उसी में पेमेंट कर पाएंगे। अभी दूसरा जो जो Credit Card वहां पे पेमेंट है उसमें आप पेमेंट कर पाएंगे, बट एंड बट वॉलेट जो ऑफर, मतलब यहाँ पे जो मैंने वॉलेट चूज किया था, देखिए यहाँ पे जो मैंने वॉलेट चूज किया था ये वॉलेट ऑप्शन नहीं आता है, सिर्फ एसबीआई में ये बाग ओवर ओवर मतलब काम कर रहा है। आप एसबीआई का ही पेमेंट कर पाएंगे, दूसरा कोई भी Credit Card का आप वॉलेट को चूज करके पेमेंट नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए मैं आपको बताया वीडियो फुल वॉच कीजिए, क्योंकि जो भाई स्किप करके देखा उनका तो लॉस हो गया। क्योंकि अगर आप मान लीजिए एसबीआई नहीं, आप इस वाला क्रेडिट आईसीआईसीआई या एचडीएफसी का आप देना कोशिश करेंगे तो नहीं होगा, ठीक है। वो वहाँ से आपको डेबिट कार्ड से देना है, तो अगर वॉलेट को चूज करके आपको यूज करना है तो एसबीआई के पेमेंट कीजिए। मतलब बहुत बढ़िया बग चल रहा है, कब तक चलेगा पता नहीं, क्योंकि ये बग है कभी भी ओवर हो सकता है। बट जैसे ही मैं आप ओवर हो और जो भी है मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूंगा मेरा इस टेलीग्राम पे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर आप टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि बग रिलेटेड कोई भी चेंजेस कुछ भी आए तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।